Hello friends, welcome to Indianstudy. Indianstudy पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Gk का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपीएसआई के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन, किस स्थिति में विवाहित को भरण पोषण का आदेश ना दिया या रद्द किया जा सकता है? या तो ना दिया जाएगा या तो रद्द किया जाएगा, किस स्थिति में ये आपको बताना है। ठीक है, तो जल्दी बताओ। यदि वह जास्ता की दशा में रह रही हो, बिल्कुल ठीक। यदि पर्याप्त कारण के बिना साथ रहने से इनकार करे, यह भी बिल्कुल कंडीशन ठीक है। जब पारस्परिक सम्मति से अलग रही हो, तो ये भी बिल्कुल ठीक है। इन सभी परिस्थितियों में भरण पोषण का आदेश जो है या तो रद्द किया जा सकता है या नहीं दिया जाएगा। ठीक है, यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन करेक्ट, क्योंकि धारा 125(5 के अनुसार मजिस्ट्रेट यह साबित होने पर आदेश रद्द कर सकता है कि कोई पत्नी जिसके पक्ष में इस धारा के अधीन आदेश दिया गया है जास्ता की दशा में रह रही है या पर्याप्त कारण के बिना अपनी पति के साथ रहने से इनकार करती है या पारस्परिक सम्मति से पृथक रहती है, तो इस कंडीशन में क्या होता है सर, इस कंडीशन में भरण पोषण का जो है वो आदेश नहीं दिया जाता है। जास्ता का जो पूरा नाम होता है वो होता है आपका justice against sponsor of terrorism act. ठीक है, तो वो भी मैंने आपको बता दिया, ये जो शब्द लिखा है जास्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय दंड संहिता कब अस्तित्व में आई? तो भारतीय दंड संहिता आपकी 6 अक्टूबर 1860 में अस्तित्व में आई। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कंडीशनल क्वेश्चन है कि आ एक भूधारक यह जानते हुए भी उसकी भू संपदा की सीमाओं के अंदर हत्या की गई है, उस जिले के मजिस्ट्रेट को जानबूझकर यह मिथ्या इत, इतला देता है कि यह मृत्यु सांप के काटने के परिणाम स्वरूप दुर्घटना से हुई है। आ उत्तरदायी है, आ कोई व्यक्ति है, तो आ जो है वो किस चीज का उत्तरदायी है? ये धारा 177 के अधीन मिथ्या सूचना देने के उत्तरदायी है। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि मंडुवाडीह स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? करंट का क्वेश्चन है, जल्दी बताओ। मंडुवाडीह स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका बनारस रेलवे स्टेशन, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। भारत में कुल रामसर साइटों की संख्या कितनी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, करंट का क्वेश्चन है, तो कितनी है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका 42, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन करेक्ट। संगीत नाटक अकादमी के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, तो कौन है? शेखर सेन, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। राष्ट्रीय किसान दिवस कब मनाया जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, तो ये मनाया जाता है आपका 23 दिसंबर को, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। इसरो के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? सभी लोग जानते होंगे, तो सही आंसर हो जाएगा के सिवान, तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। इनको रॉकेट मैन ऑफ इंडिया भी कहते हैं, ध्यान रखना। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया?
तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? ग्रेग बॉकले को, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। बचपन बचाओ आंदोलन के संस्थापक कौन है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? कैलाश सत्यार्थी, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। और कैलाश सत्यार्थी को 2014 में बचपन बचाओ आंदोलन के लिए नोबेल पुरस्कार भी दिया गया। राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों का गठन किस वर्ष किया गया? तो किस वर्ष किया गया? ये उन्नीस सौ चौवन में किया गया सर, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित जनपदों में से कौन क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा सर? वाराणसी, चौथा ऑप्शन करेक्ट। इनमें से किसे भारत रत्न से सम्मानित नहीं किया गया है? जल्दी बताओ। तो ध्यानचंद को नहीं किया गया है और इनको हॉकी का जादूगर कहते हैं और जो झांसी से ही संबंधित हैं, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। भारत की परिक्रमा करने वाला पहला कृत्रिम उपग्रह कौन सा था? भारत की परिक्रमा ना होगा, पृथ्वी की परिक्रमा होगा। तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? Option number D, Sputnik first, पहला चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। पृथ्वी की परिक्रमा होगा या भारत की जगह पृथ्वी कर लीजिएगा। निम्नलिखित देशों में से किस देश में सबसे बड़ा रेलवे नेटवर्क है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, जल्दी बताएं। तो किस देश का सबसे बड़ा रेलवे नेटवर्क है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका अमेरिका, दूसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अमेरिका के बाद आता है आपका चीन, उसके बाद आता है रूस, फिर आता है आपका भारत चौथे नंबर पे। भूदान आंदोलन के किसने प्रारंभ किया था? तो भूदान आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? सभी लोग जानते हैं विनोबा भावे, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन करेक्ट। आलू क्या है? जल्दी बताइए सर, आलू क्या है? तो आलू जो है वो एक तना है। क्या है? तना, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। मधुबनी लोक कला शैली किस राज्य से संबंधित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, मधुबनी बहुत बार पूछा गया है एग्जाम में। तो मधुबनी जो है ये लोक कला शैली बिहार से संबंधित है। कहाँ से सर? बिहार से, चौथा ऑप्शन करेक्ट। हरित क्रांति का प्रारंभ कब किया गया? 59, जल्दी बताओ। हरित क्रांति का प्रारंभ कब किया गया? तो सही आंसर हो जाएगा जब योजना अवकाश हुआ था उन्नीस सौ छियासठ से सड़सठ के बीच, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। वायुमंडल की सबसे ऊपरी सतह कहलाती है। वायुमंडल की सबसे ऊपरी सतह को क्या कहते हैं? तो वायुमंडल की जो सबसे ऊपरी सतह होती है उसको हम एक्सोस्फीयर बोलते हैं। क्या कहते हैं सर? एक्सोस्फीयर, बहिर्मंडल, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। उपग्रह की कक्षीय अवधि समानुपातिक होती है किसके? तो उपग्रह की जो कक्षीय अवधि होती है ये आर क्यू वाई टू के समानुपाती होती है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। रावी नदी का प्राचीन नाम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सभी का बता दूंगा मैं।
तो रावी नदी का जो प्राचीन नाम है वो है आपका परुष्णी। झेलम का होता है वितिस्सा, चिनाव का होता है अस्कनी, रावी का परुष्णी, व्यास का विपाशा, सतलज का सतुत्री और सिंधु का सिंध, सभी के बता दिए, ठीक है। संपूर्ण क्रांति की विचारधारा किसने प्रस्तुत की? संपूर्ण क्रांति की विचारधारा तो ये जयप्रकाश नारायण ने प्रस्तुत की, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से किस राज्य में तांबे का सबसे अधिक भंडार है? जल्दी बताओ। थोड़ा सा जूम आउट कर लेते हैं ताकि आप लोगों को और अच्छे से समझ में आए। तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? राजस्थान, चौथा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सा मद भारत में भुगतान संतुलन के चालू खाते से सम्मिलित नहीं किया गया, किया जाता है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? अनिवासी भारतीयों की शुद्ध जमा, चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, नाभिकीय रिएक्टर में निम्नलिखित में से किसे मंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है? जल्दी बताओ। तो किसको किया जाता है? भारी जल को, जिसका रासायनिक सूत्र होता है DTO। कई बार एग्जाम में पूछा गया, इसलिए देख लो। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से हास्य गैस, लाफिंग गैस के रूप में कौन प्रयुक्त की जाती है? सिंपल है बहुत ज़्यादा, लाफिंग गैस नाइट्रस ऑक्साइड। फॉर्मूला क्या होता है? N2O। कई लोग NO2 लगाते थे, वो गलत है, वो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है। मूल अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बालकों के नियोजन से सीधा संबंधित है? बालकों के नियोजन से, तो सही आंसर हो जाएगा आपका अनुच्छेद 24। अनुच्छेद 24 क्या कहता है कि जो बालक होते हैं उनको काम, आ, काम कारखानों में काम करने के लिए मना किया जाएगा। पहला ही ऑप्शन करेक्ट। भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन मूल अधिकारों का संरक्षक है? जल्दी बताओ। तो कौन है? सही आंसर हो जाएगा आपका न्यायपालिका, तीसरा option correct. Wealth of nation के लेखक कौन है? Important questions. Wealth of nation के लेखक कौन है सर? Adam Smith, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। भारत का राष्ट्रीय आय कौन अनुमानित करता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। भारत का राष्ट्रीय आय कौन अनुमानित करता है? तो सही आंसर हो जाएगा केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, जिसको हम CSO बोलते हैं। CSO का अगर हम फुल फॉर्म देखें तो सेंट्रल स्टैटिकल ऑर्गेनाइजेशन, तो ये भी याद कर लो, ठीक है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी CSO की। रक्त कैंसर, जिसको ल्यूकोमिया कहते हैं, बीमारी की रोकथाम के लिए प्रयोग किया जाने वाला रेडियो समस्थानिक कौन सा है? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? फास्फोरस 32, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन करेक्ट। और जो कैंसर होता है उसका जो टेस्ट होता है उसको क्या कहते हैं सर? जल्दी बताओ। नहीं, एड्स का होता है एलिसा टेस्ट, मैंने कैंसर का बोल दिया, नहीं एड्स का होता है, उसको हटाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंप्यूटर की स्थायी स्मृति को क्या कहते हैं? कंप्यूटर की स्थायी स्मृति को जो स्थायी बनी रहती है रोम बोलते हैं। रोम का फुल फॉर्म क्या होता है? रीड ओनली मेमोरी, ठीक है, तो वो भी याद कर लो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपके निम्नलिखित में से कौन सोन नदी का वास्तविक स्रोत है?
तो सोन नदी का वास्तविक स्रोत कौन है? शहडोल जिले में अमरकंटक। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। जबकि जो नर्मदा है ना, वो भी अमरकंटक से ही निकलती। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम बैठक कहाँ हुई थी? तो ये बॉम्बे में हुई थी सर, ठीक है। कब हुई थी? अठारह सौ पचासी में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, अठारह कैरेट सोने की शुद्धता कितनी है? अब देखो सोना जो है वो चौबीस कैरेट का होता है, यहाँ अठारह कैरेट का पूछ रहे हैं और परसेंटेज में पूछ रहे हैं तो चौबीस रख दिया इंटू में हंड्रेड परसेंट। छः से काट दो, छः चौको चौबीस, छः से छः तीन अठारह, चार से काट दिया पच्चीस बार, पच्चीस तीन पचहत्तर। यानी कि अगर आप अठारह सोने कैरेट का सोना खरीदते हैं तो आपको पचहत्तर परसेंट उसमें सोना मिलेगा। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। लेड पेंसिल में होता है क्या? लेड पेंसिल में क्या होता है सर? ग्रेफाइट होता है। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। सूर्य से पृथ्वी तक पहुंचने में प्रकाश को कितना समय लगता है? सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंच रहा है तो कितना समय लगेगा? तो सही आंसर हो जाएगा आपका लगभग आठ मिनट, चार सौ निन्यानवे सेकंड की बात होती है, ठीक है। और जो तारे होते हैं उनका प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने के लिए 4.2 वर्ष लगता है। कितना? 4.2 वर्ष। और चंद्रमा का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचने के लिए 1.2 सेकंड लगते हैं। तो तीनों ही याद कर लो, जो भी क्वेश्चंस पूछे बता देना। भारत में बहुराष्ट्रीय कंपनियों को प्रोत्साहन देना, बढ़ावा देना किस नीति के अंतर्गत आता है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका वैश्वीकरण नीति को, उदारीकरण नीति को, निजीकरण नीति को, इन सभी नीतियों को सही आंसर हो जाएगा। चौथा ऑप्शन करेक्ट। कैप्सूल का आवरण बना होता है किसका? जल्दी बताइए सर, कैप्सूल का आवरण किसका बना होता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, सिंपल क्वेश्चन हैं। तो दोस्तों ये थे आपके 40 Gk के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपीएसआई के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि वो रोजाना इसी तरह के वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।